Uh, very good morning students. Let's do short answer type questions of the chapter A Triumph of Surgery. So in this chapter there is Dr. James Harriot, narrator है वो, वेटनरी सर्जन है, पशुओं का वेटनरी सर्जन क्या होता है, पशुओं का डॉक्टर है, वो कहानी को सुनाने वाला है, नरेटर है, स्किलफुल है, बड़ा ही निपुण है वो, प्रोफिशिएंट भी निपुण होता है भी, वो अपने काम को बड़े अच्छी तरीके से जानता है। लॉजिकल है, तार्किक है, मतलब साइंटिफिक वैज्ञानिक सोच का व्यक्ति है वो। Cures the dog of Mrs Pumphrey, वो मिसिस पम्फरी के कुत्ते को क्योर करता है, उसका इलाज करता है by natural method, natural method का इस्तेमाल करते हुए वो उसका इलाज करता है। आगे मिसिस पम्फरी है एन एनिमल लवर, जो कि पशुओं को प्यार करने वाली एक औरत है, रिच है वो, अमीर है, रॉयल शाही है, but lacks practical knowledge, lack होता है कमी, लेकिन उसके अंदर व्यवहारिक ज्ञान की कमी है। आगे है ट्रिकी, ट्रिकी कौन है, Mrs Pumphrey's dog, Mrs Pumphrey का कुत्ता है, उसका नाम ट्रिकी है। ट्रिकी में आपने टी हर बार बड़ा लिखना है, ठीक है। मिसिस पम्फेरी में एम बड़ा लिखना है, पम्फेरी में पी बड़ा लिखना है, क्योंकि ये चीजें आपको पंचुएशन में अब सिखा दी गई हैं। तो मिसिस पम्फेरीज डॉग, ये अपोस्ट्रोफी एस होता है, मिसिस पम्फेरी का कुत्ता है, ये अपोस्ट्रोफी एस है, ये ये भी पंचुएशन में आपको करवा दिया गया है। फॉल्स इल सीरियसली, बड़ा ही गंभीर रूप से बीमार पड़ जाता है due to over feeding, over over feeding का मतलब ज्यादा खाने के कारण। Recovers at doctor James surgery, surgery का मतलब क्या होता है, वो अस्पताल जहां पर उसने ट्रीटमेंट किया, ठीक है, तो वो डॉक्टर जेम्स हैरियट की दुकान पर जा आ, की के अस्पताल पर जाकर के ठीक होता है। तो अब shortquestions लिखते हैं, देखते हैं इसका। Why is Mrs Pumphrey is worried about Tricki? Mrs Pumphrey है वो ट्रिकी के बारे में क्यों चिंतित थी? Mrs Pumphrey is worried, worried मैंने चिंतित, इसलिए चिंतित है because Tricky's because because her favourite dog lay motionless on carpet. Carpet होता है दरी, ले मैंने होता है लेटा हुआ, उसका जो कुत्ता है वो मोशनलेस बिना किसी हलचल के वहां पर लेटा हुआ है। His eyes were bloodshot, उसकी आंखें खून की तरह से लाल थी। And his tongue lolled from his jaws, और उसकी जो टंग होती है जीभ, जीभ है वो नीचे लटकी हुई थी, लोल्ड मैंने नीचे लटकी हुई थी, जाज जबड़ों के अंदर से, discharging a lot of water, और वहां से उसके मुंह से पानी निकल रहा था। So she is worried about Tricki, और इसी कारण से मिसिस पम्फेरी है वो ट्रिकी के बारे में चिंतित है।
Why was Doctor James Herriot shocked at Tricki's appearance? Doctor James Herriot Triki की शक्ल को देख करके बड़ा ही शॉक, मैंने हैरान होना, वो हैरान क्यों हुआ? Doctor James Herriot was shocked at Tricki's appearance. Doctor James Herriot है वो ट्रिकी की शक्ल को देख करके हैरान हुआ। Because लगा दो, आपको बताया था पहले पहले दिन, एज लगा दो, सिंस लगा दो, एक ही बात होती है। Because ही, ही किसके लिए आ रहा है? ट्रिकी के लिए आ रहा है। Because he laid motionless, कि वो लेटा हुआ था बिना किसी हलचल के, ऑन the carpet, दरी के ऊपर। His eyes were bloodshot, उसकी आंखें हैं वो खून की तरह से लाल थी। And his tongue lolled from his jaws, और उसकी जो टंग है, जीभ है, वो उसके जबड़ों के अंदर से नीचे लटकी हुई थी। Discharging a lot of water, और उसमें से पानी निकल रहा था। Moreover he had refused even his favourite dishes. Favourite का मतलब खास, डिशेस का मतलब खाने की जो पकवान होते हैं किसी प्रकार का डिशेस, तो वो उसने रिफ्यूज होता है मना करना, उसने अपने खाने की अच्छी अच्छी चीजें भी मना कर दी थी। तो ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन पहला और दूसरा लगभग आंसर सेम है, लेकिन आपने अच्छी तरह से इसको याद करना है। Why was Mrs Pumphrey's reaction when Tricki showed little enthusiasm? ये वर्ड क्या है? एंथुआज्म। फॉर एक्सकर्शन, एंथुआज्म होता है जोश, एक्सकर्शन होता है बाहर सैर वगैरह के लिए जाना। तो जब Mrs. Pumphrey का कुत्ता ट्रिकी बाहर सैर करने के लिए बहुत कम जाना जाता है, उसके अंदर वो जोश खत्म हो गया था, तो इसके प्रति Mrs. Pumphrey की क्या रिएक्शन थी, उसकी क्या प्रतिक्रिया थी? Mrs Pumphrey thought that dog might be suffering from malnutrition. Malnutrition क्या होता है? कम खाना। तो Mrs. Pumphrey ने ये सोचा कि उसका कुत्ता है वो कम खाने के कारण उसमें ऊर्जा की कमी हो गई है। So she started giving Tricki a little extra between his meals. इसलिए उसने ट्रिकी को उसके खाने के अंदर, खाने के अलावा भी उसको बीचों बीच और एक्स्ट्रा खाने को देना शुरू कर दिया ताकि उसके अंदर जो एनर्जी है वो पूरी रहे। आगे है what was Doctor James Herriot strict advice to Mrs Pumphrey. Mrs Pumphrey को डॉक्टर जेम्स हैरियट की क्या स्ट्रिक्ट, क्या सख्त हिदायत दी गई थी? Did Mrs Pumphrey heed his advice? Heed मैंने होता है ध्यान देना। क्या डॉक्टर जेम्स हैरियट की एडवाइस पर Mrs. Pumphrey ने ध्यान दिया? What excuse did she make make और क्या एक्सक्यूज होता है बहाना बनाना। क्या Mrs. Pumphrey ने उसकी एडवाइस को ना मानने के लिए क्या बहाना बनाया? Doctor James Herriot advised strictly to Mrs Pumphrey to keep Tricki on a strict diet. Doctor James Herriot ने Mrs. Pumphrey को स्ट्रिक्ट एडवाइस दी कि वो ट्रिकी को बहुत कम डाइट है वो दे, खाने को बहुत डाइट होता है खाना, बहुत कम खाना खाने को दे। But Mrs Pumphrey didn't heed his advice, लेकिन मिसिस पम्फेरी ने उसकी एडवाइस को, उसकी सलाह को नहीं माना। She made an excuse, excuse होता है बहाना, उसने एक एक्सक्यूज बनाया दैट, दैट का मतलब कि, that she could not bear it to cut down the sweet dishes, कि वो इस बात को सहन नहीं कर सकती। बियर होता है सहन करना, कि वो उसकी डाइट को कम करे, मीठी चीजों को कम करे। Which the dog like so much, जिसको कुत्ता है वो बहुत ज्यादा पसंद करता है। अब है question number 5, why did Mrs Pumphrey make a frantic call to doctor James Herriot? Mrs Pumphrey ने डॉक्टर जेम्स को अचानक क्यों बुला लिया? तो कॉल होता है बुलाना। Mrs Pumphrey made a frantic call to doctor James Herriot. Mrs Pumphrey ने डॉक्टर जेम्स हैरियट को इसलिए बुलाया because her dog had refused even his favourite dishes, क्योंकि कुत्ते ने अपनी खास चीजें खाने से भी मना कर दिया था। He had eaten nothing, उसने कुछ भी नहीं खाया था। He had bouts of vomiting, vomiting होता है उल्टी आना, उसको उल्टी भी आ रही थी। And he had refuse to go for a walk also, और उसने वॉक पर जाने से भी मना कर दिया था। तो student we have done 5 question, 5 6 questions are left, that questions we will do in the next video, and I hope that you will, uh, you will be able to do these questions by your own now. Till we meet in the next video, bye bye.